हेलो फूडीज वेखलों बेक टो मैं चैनल फीलिंग फूडीज आज हम आपके शाय करने जारें फिस करी की रेसिपी जो बहुत ही इजी और की फिस करी की रेसिपी है और टेस्ट एजाक की हारकोई दिवाना हो जाए तो देख लेते हैं इसे बनाना कैसा है सबसे पहले हम फिस को मैरेनेट होने के लिए रखेंगे उसके लिए एक बड़े पाउल में 1 टेस्पून कसमेध्ज पाउडर, 1 टेस्पून नमक टेस्ट काकोडिंग, 9 टेस्पून हल्दी पाउडर, 1 टेबल स्पून अधरा कोल लसून का पेस्ट अब इन सब मसालों को हम 1 टेवल स्पून पाई डालकर अच्छे से मि wealthy कार लेगे आप देख से हमाइजो मसाला है वह अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसमें हम 1 किलो रोहू फिस को ढाल देढ़े इसको हमने पहले ही अच्छे से धोकर छलने में रग दिया था ताकि एक्स्ट्रा जो पानी है वो निकल जाए अब फिसमे अच्छे से मसालो को लगा देंगे आप दे सकते हैं फिसमे मसालो की अच्छे से कोटिंग हो गई है अब इसको हम 10-15 मिनट के लिए मेरे निट होने के लिए रख देंगे दस मिनट हो गए हैं अब चलते हम ने इस प्रोसेस में उसके लिए पैन में आधा कची सरसो का ओईल ये लेंगे और ओईल को अच्छे से गरम कर लेंगे और जब ओईल अच्छे से गरम हो जाएगा इसमें हम एक एकर की पीस के पीस को डाल देंगे और इसको हम दोनों से इसे लाइर गोल्डन फ्राई कर लेंगे दो से तीन नट हो गए हैं आप दे सकते हैं एक से इसे हमाई जो फिस है वो फ्राई हो गई है अब इसको हम पलट देंगे और इस से भी हम फ्राई कर लेंगे अब ये जो हमारी पीस है वो प्राई होगी है इसको हम निकाल लेंगे फिसको फ्राई करने में टोटल पास साथ नरड लगेंगे इसे ज्यादा हम पीस को फ्राई नहीं करेंगे वना जो हम पीस के पीस है वो टोट जाएंगे अब सेकंड पेज को अभी हम फ्राई कर लेंगे और यह हमारा सेकंड पेज भी प्राई हो गया है इसको अभी हम प्लेट में निकाल लेंगे और यह हमारी फ्राई होकर रेड़ी है अब चलते हैं हम इसके ग्रेवी बनाने के पॉससे में अब हम एक कराई लेंगे या फिर उसी पें पें को ले लेंगे जिसमें फिस को फ्राई किया था उसमें हम डेर कर छी ओल ले लेंगे इसमें हाम वही ओफिस को फ्राय किया था। फड़ा one के लेंगे तो यह हो जाएगा जब ऐल अच्छीव गरम हो जाएगा स्मा आदा डीज्प proposal मैती दाय डाल देंगे тप्युन तो फंह त्र लंक को डाल देंगे को है डाल देंगे अब इसेow कर दो से तीन रड़ फ्राय करने के पाद इसमें हम वन टेबर स्पून अद्रावल हसुन का पेस्ट को डाल देंगी और फेसे हम चाह से पास बराब बून लेंगे अच्छे इसको चाह से पाच मिन रड़ पकाने के पाद इसमें हम पाउडर मसाले डाल देंगी डेल टैबल स्पून धनिया पाउडर एक टीस्पून कस्मे मिस पाउडर एक टीस्पून नमक टेस्ट के ओड़िंग वह चता टीस्पून हल्दी पाउडर आप इन सब मसाले को हम अच्छे से मिक्स करेंगी और इसमें हम अच्छे से मसाले को पकने देंगी पास से साथ मिनर पड़ा हमारा जो मसाला है वह अच्छे से भून गया है आप देशकते हैं और इल हमारा सरफेस पे दिखाई देने लगा है अब इसमें हम दो मीटें साइज के टरमाडर की प्लॉरी को डाल देंगे और फिर इसमें से पास से साथ मिनर अच्छे से भून लेंगे इसको हम ढखन से कवर कर देंगे पास से साथ मिनर बाच्छे करेंगे आप दे सकते हैं हमाई जो टरमाडर है वो अच्छे से फख चुके हैं अब इसमें हम पानी को डाल देंगे जितनी गाड़ी हमें ग्रेवी रखनी है हम उसे साफ से पानी डाल देंगे हम यहां एक ग्लास पानी को डाल देंगे क्योंकि मुझे जो ग्रेवी है वो गाड़े साइड पर चाहिए साथ इसमें दो से तीन हानी में इसको लंबाने पर काट कर डाल देंगे अब इसको धपन से कबर करके इस पानी में एक बॉई लगा लेंगे आप दे सकते हैं हमाई जो ग्रेवी है उसमें एक बॉई ला गया है अब इसमें हम फ्राई की हुई फिसको डाल देंगे बहुत ही हलके हाथों से हम इसको मिक्स करेंगे अब इसमें हम उंचो ताइटी स्पून गरम मसला पाउडर साथ ही वन पीच चिकासूरी मेथि को डाल देंगे अब इसको हम ढखन से कवर करके दो मिनट और पकाएंगे दो मिनट पकाने के पाद हम गेज की फ्लैम को आफ कर देंगे और अब इसमें हम बार इकटा होगे हरे दन ये को डाल देंगे और इसको हम डिस आउट करेंगे और ये हमारी फिसकरी तयार है जो भी खाया का उसके मूँ से बस यही निकलेगा वह मज़ा आ गया बहुत ही अमेजी बनका तयार हुई है ये उपर से थोड़े धनी की पद्दी से गानिश कर देंगे और ये रेड़ी है हमारी फिसकरी आपका दिल खुश करने के लिए आई होप आपको आज की रेसिपी बसंद आई होगी तो आप भी मेरी इस रेसिपी को ट्राइ करें और अपनी फैमली फ्रेंड के साथ इंजोई करें और अपना फिड़बेक देना कमेंट में ना भूलें अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिगा मेरे चल्ट को सब्सक्राइब कीजिगा और अपने दोस्तों के शशे करना ना भूलेगा मिलते है ने इस वीडियोओ में तबते के लिए बाइबाइ